बुलंद शहर के अनुप शहर कोटवाली शेतर में उस समय हड़कम मच गया जब यूपी पुलिस में तेनात महिला सब इंस्पेक्टर आरजु पवार ने पंखे से फांसी लगा कर आत्मत्या कर ली है बताया ज़ा रहा है कि महिला सब इंस्पेक्टर एक नीजे मकान में किराय पर रह रही थी मकान मालिक ने 7 बजे जब महिला को खाने के लिए पूछा तो उन्होंने कुछ देर में आने की बात कही कुछ घंटो बाद जब महिला सब इंस्पेक्टर आरजु पवार नहीं आई तो मकान मालिक ने कमरे में देखा कि महिला सब इंस्पेक्टर आरजु पवार पंखे पर फांसे से लटकी हुई है इसके बाद उन्होंने तुरंत घटना की जानकारी पुलिस को दी जिसके बाद SSP समेत कई अधिकारी मौके पर पहुँचे और घटना स्थलका चायसा लिया इस दोरान महीला के पास एक स्यूसाइड नोट भी बरामत हुआ जिसमें उन्होंने अपनी मौत के लिए खुद को जिम्बिदार बताया है आज थाना अनूप सहर पे तैनात महिला उपने रिक्षक कुमारी आरजू पवार नाम है उसका 2015 की थी और उम्र लगभग 30 वर्ष के आस पास थी आज अपने किराय के मकान में जहां उपर रहती है लिपिन सर्मा का मकान है तीसरे मंजिल पे उपकमरा था जिसमें महिला उपने रिक्षक रहती है उनके द्वारा आत्मर्त्या कर ली गई है मकान मालिक ने जब देखा कि बहुत देर से उनके फोन की घंटी बज रही थी और उठ नहीं पा रही थी तो यह जासने के लिए मकान मालखी जो है ऊपर गई उन्हों ने कणा की यह धरन है धर नहीं खुला तहुने अपने घर के लोगों को बताया और बड़वारी लोगों ने पुलिस वालों को दि पेलिस ड़ोग आए और उन्हों ने आउपर जो दर्वाजे के उपर शिशा लगा था कुर्षी लगा के वहां से देखा तो अंदर पंखे से लटकती हुई दिखी तत्काल ठाने को सुचना दी गई यस्दीव साव और अपर पुलिस अधीक शक्देहात जो इसी शेत्र मौके पे पहुंचे वीडियोग्राफी कराते हुए दर्वाजे को तोड़ा गया दर्वाजा तोडने के बाद फंदे पर लटकती हुई मिली और उन्हें तत्काल उतार के हास्पितल भेजा गया जहां डाक्टर ने उन्हें ब्राद डेट भुसित किया और इनके बिश्तर पर पेन और कागज एक मिला जिस पर इदोंने सुसा समली की रहने वाली थी फिलहाल पुलिस ने महिला के शव को पोस्ट मॉटम के लिए फेज दिया है और घटना की जानकारी आरजुपवार की परिवार वालों को दे दी है बुलंद शहर से इकबाल सैफिकी रिपोर्ट